छेले अच्छा बेटा बात ही है कि स्ट्रेट लाइन जो है स्ट्रेट लाइन यह मैं कम्प्लीट आपको ने दमाई ठीक है स्ट्रेट लाइन क्या होती है ठीकिए अपने पीछे मैंने आपको बढ़ा है स्ट्रेट लाइन के बढ़ाई बढ़ाई आज सारी डिटेल कर लेते हैं ताके सारी एक दफा पता होगी जब आएगी फिर मैं दुबार रवाइस करके आपको काम करवा दिया करूंगा जो कैसे ना आये करेगा देखो स्ट्रेट लाइन जो है बिटा यह याद रखना कि जब आपको दो पॉइंक ओन्न जो स्ट्रेट लाइन डिटी स्टिंस होता हमा जो दिस्ट्रंश होते है नागेट कर लुत है ठीक हूं यह पॉइंट और यह यह फॉइंट डिकर जो डिस्त्रंश ऀव तो यह भी एक सिर्षंस है दोवांट कर दिस्ट्रस है नेकिन जो शौर्ट distance होगा, दो points के दिमया, ठीक है? जो दो points के short distance that is called question state line. अवाज आ रही है मेरी? Hello? यह सर. ठीक, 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 अच्छा. जो इस definition आप लिखने हो तो आप लिखने दी shorter distance, the shortest distance between two points is called straight line. स्ट्रेट लाइन यह जी ठीक होगे बठा अच्छा अब आती है कि आपके पास कोईशन स्ट्रेट लाइन क्यों होती है इक्वेशन ओफ इस्ट्रेट लाइन यह स्ट्रीम लीडियर प्नाई ठीक है इस्ट्रेट लाइन अच्छा देखो बेटा बात यह है कि जो आपकी यह कोईशन स्ट्रेट लाइन होती है अनी इनी फॉर्स डिग्री in x and y is called equation of straight line equation of straight line यह एक्स प्लस भी वाए प्लस सी इस एक्स ये कुशन स्टेडलाइन होगी. देखुँ इसमें एक्स और यह दोनों फर्स डिगरी है. ठीक है? एक्स और वाई बिटा अवाज आ रही है? जी सर अवाज आ रही है. ठीक है. अच्छा. अब देख जैसे यह जैसे ही आगे 2X plus 3Y plus 4 is equal to question is equal to 0 यह question of straight line होगी. A यहाँ पर 2 है, P यहाँ पर 3 है और C यहाँ पर 4 है. ठीक है? Is equal to 0. यह question of straight line general form होगी. अब इसकी types होती है. Types of types of question of straight line लो बेटा बात ही है कि हमारे पास पहली एक आती है जी हम इसे करती है पहली लाइन पैरलर टू एक्स एक्सिस यह जाए ना बड़ा फाइदा होगा आपको पैरलर एक्स एक्स एक्सिस त्रेकोशिश से a technological state line क्या रोती है? देखो, हमारे पास ये है मेरे पास एक्स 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 हेलो है hello śr? यह किसके पैरल्ल है? Sir, यह x x is के पैरल्ल है. Bertrand-so, x x is दिखें, x x water is distance है ये का डिस्ट रस हर जगाए एक जैसे यहां भी हैज्वन हैं जैसे यहां से जहां भी है यहां से भी यहां से बी यहां से भी यहां से भी, ठीक है? तो यह डिस्संस वाए का है तो गी क कुशिशन उदी फ आंडी इक कुशिन दी फांडी फांडी y is equal to y is equal to a is called equation of straight line parallel to to x axis yellow but question straight line parallel to axis you can have ayeon Video y is equal to a which means with constant number for y is equal to why is equal to should state line parallel to y is equal to y so INTRO straight line say why is equal to Eq. यह इकल टू माइनस वाइश फाइव निद्ट है तो वह निचे की तरह भागा वान तू ठी फॉर फाइव के यह यह इकल टू माइनस वाइव विशन स्गेड लाइन लिए तो पैरल टू एकस जब भी होंगि य की वैल्ई होगी अब पैरल टू य एकसिज हो तो नमबर टू, पैरलल टू, वाई एक्सिस, ठीक है? आज मैं आपको ये तमाम डिटेल बताओंगा फिर जब वो करेंगे, क्वेस्टिंस अब हमारी प्राब्लम कोई नहीं हो लेकिन आपने पूछना कोई क्यों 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 प्राब्लम हो तो ठीक है? क्लियर करना है और ये आगी, एक्स एक्सिस, ये आगी, वाई एक्सिस, अब वो पैरल टू वाई एक्सिस लेना हो, तो वाई की पैरल ये ये कोई लाई, ये आगी, वाई की पैरल आगी ना, ये देखिए, पैरल टू एक्सिस हा रही ना, तो ये किसका डिस्स बानता है यहां से, ये कौन सा distance है है हट जगा से एक जैसे है कोंसर distance है कोंसर distance हाई है X के उपर है X के उपर है तो क्या होगा X is equal to ये X is equal to some constant A होगी यहाँ B कर नहीं यहाँ पर ठीक है कोई constant कर नहीं I am the question of straight line the question of the equation is the equation of straight line y is x is equal to b is called is called question of state line parallel to parallel to y-axis यहागे इसका मैं को रोज कर ठीक हो गया parallel to x भी होगी parallel to y-axis जैसे मैं को जी मेरे पस एक क्षिशन है, x is equal to x is equal to five. तो five क्या करें one, two, three, four, five, यह लाइन इसके यहाँ पर ट्राके एक्स इसके ट्राक लाइन जो के parallel to x य'कस आदी, parallel to y-axis आदी, parallel to y-axis आदी बेटा क्लियर है दी से अच्छा आगे चलतो आगे आगे जी वन पॉइंट फॉर्म स्टेट एक कुश्यों स्टेट लाइन यहाँ स्लोप स्लोप इंटर्सिर्ट फॉर्म पॉर्म तो इस डिस्ट्रॉप को ग्रेडियनट भी कहते हैं तो जी तो ग्रेडियन इंटर्सिर्ट फ़र्म फो होती है अब वहजाँ देखें, यह आगे जी होड़े पास यह lumin यह एकसिस सहु आधा है. एक्सिस अब देखो मैं कहता हूं कि का जी हमने खोडरा कोई homeless division यह लाइन नहीं था हमारे पास यह लाइन था यह लाइन आगे ठीक है यह उरीजन था यह यह उन पर üzer aled. शेट लाट है टी लान लॉFL नच्ट vue करे लॉछ करे लॉक नचकल लॉ Hal लॉफस्ट लॉarks decks M X plus C is called slope interest reform. या grid interest reform. यह जो लाइन है आपके पास, इस लाइन को हम कहेंगे, slope interest reform या grid interest reform. जब कभी आपके पास कोई भी जैसे मेरे question है y is equal to three X plus five है. तो four ingredient three है, gradient three है यहाँ पर और y distance c जाँ वो five है. यानि हमें यह बता रही है कि यह line y axis पर five के distance पर काट रही है. y is five के distance हेलो आरियो जी वाज आरी बिटा है. जी सर कोई इसका यह net का जटका लगा जिस वह जब दो अच्छा देखो मैंने आपको अभी जो बताई है वो मैंने आपको एक तो पैरेंट वाइक्सेस बताई है अभी मैं सम्भी बना देता हूं फिर मैं slope इंटरिस्ट evolve बताई है. ठीक है? अब जिको next जो आती हो two point farm आ جती है. टू point farm. Two जो आपने पढ़ी अभी पहने one point farm करने फिर two point farm करती है. तर्दीब से ठीक है? ie har aggressive one point farm. Again ऐसी question of straight line जब कभी एक point से गज़रती हो तो तो प कि आप गर इसे हम point slope form भी कहते हैं और इसे आप point slope form भी कहते हैं अगर यह question की forms का पता हो करना जो जो आपकी होगी ना requirement जो जो given हो को इसके मताबर इसे values put किया करेंगे बस अगर lines का पता हो तो आपको देखो बैटा यहां पे आ गई यह x-axis यह y-axis ठीक है अब देखे हैं हमारे पास पर ना slope intercept form दे रही है slope intercept form यनी slope कहते हैं कि कि यहां पे है यहां पे है यहां पे इस रहे है slope कितना जुकाव क्या उसका ठीक है और उसकी up अगर करेंगी हम फाँं दिया करेंगे the equation of the farm the equation of the farm y minus y1 is equal to m into x minus x1 देखें मैं आपको बतार हुआ है ये जो आपकी फार्म होगी फर्द करें आपके पास ये लाइन है तो ये एक पॉइंट से गुजर ये p x1 y1 ठीक है y1 तो वो पॉइंट आपका x1 y1 गिवन है आपके दियोगी ऐसा स्वाल भी हमने किया था दुबारा करेंगा आपको पता चलता जाएगा ये वन पॉइंट जब भी वन पॉइंट फार्म होगी तो y1 x1 ये दुने वैलिस यहाप उट करनी होगी तो पॉइंट फार्म अभी है वो भी पढ़ी है आपने वो क्या होती है पॉइंट तो पॉइंट फार्म है पिटा गण करना तो कर सकती है यह शुकर यह मैने आपको बुताया था कि ऐसी ञान जो फॉइंट वसे पास क dónde पराव दो पॉइंटों से पास करती हो, कोई भी पॉइंट एक पी वन कहीं भी ले ले, एक पी टू कहीं भी ले ले, एक टू यू एक टू एक टू ठीक है, डी कुशन री फार्म, डी कुशन और री फार्म, यह मुझे आप बताएंगे, पढ़ी है आप ने? यह यह जि यू फार्म होगी, यह हमारी तू पंट फार्म होगी, इस कार्ण से लाइन, मैं सारी कठी बताधी है in two point form. यानि ऐसी question state line की बतानी हो, जो दो point two से गुजरती हो. तो फार्मॉला यह हुआ करें. ठीक हो गया? लो बटबाब भी सम्मरी बना के देता हो आपको. बहुत easy है. इता देखें. सबसे पहले मैंने आपको लिखी, पहली question लिखे दी, वो थी y is equal to a. फिर मैंने दूर्सी question पर x is equal to b. फिर मैंने आपको question y is equal to mx plus c. फिर मैंने आपको लिखे दी y minus y1 is equal to m into x minus x1. फिर मैंने आपको two point form बता ही y minus y1 over y2 minus y1 or is equal to x minus x1 over x2 minus x1. देखो बिटा यह जो पहली equation है. यह पहली है. यह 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 equation of line parallel to to x axis होगी. टीक है? parallel to x axis. टीक होगी है. और यह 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 टीक है? यह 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 जो आपके होगी je पॉइंट फार्म या वन पॉइंट फार्म भी कह सकते हैं जब भी कभी कोई लाइन एक पॉइंट से गुजरती होगी यह वरी कुशन यूज़ किया गरे है ठीक है यह वरी यूज़ किया गरे है और जो लास्ट है वो हमारे पास है जी टू पॉइंट फार्म जब भी कोई लाइन की कोशन प्ताने है दो पॉइंटर से गज़रती हो तो फिर हम यह यूज़ किया गरे है यह वरी यूज़ किया ठीक हो गया और यह जो होगी यह पैरारर्र टू एक्स एक्सिस और यह जो है यह पैररर्र टू वाय एक्सिस और यह जो होगी यह आपके पास पॉइंट फार्म होगी है ठीक होगी है तो जी यह फार्म्स है इन्हें यूज़ करना है मैंने और कुछ निकरना पूरा यह स्ट्रेट लाइन के जो भी काम हो पूरा आपक योगा बाकी आप ये लाइन की कुशिंस हैं मैंने आपको बाकी Give Nun कालने की फ़रृ पतादी हुआ जो yourselves को ठेकँ बटा ये देखे, बात ये है के हमारे पास जो इसी लाइन की जो डो पॉइंटों से गुजटती हो दो पॉइंटों से पास करती है, एक पॉइंट ये है, ठीक है? फिर्ण सकनी है पहला पॉइंट जो है वह आपके पास ए है और वह है तू थ्री, दूसर पउंट भी ह तो जो दो बॉइंटों से पासकरती हो तो इसका स्लोब टियो यहनगे किलाता है यहांपर 5 क्या typically माइनस थ्री ओवर जी सर ओवर ओवर सर ये फोर चाबाज माइनस तू गुड ये आगया जी हमार पर फाइब माइनस थी कितना अगया तू ओवर तू तो इसकी ग्रेट वाद आगया ऐसी लाइन की कोई जो गिवन लाइन दियो जैसे तो एक्स प्लस थी वाई प्लस फूर इस इकल जिरो कहता है इसकी स्रॉब निकाल लो ये तो ऐसी लाइन की स्रॉब निकाल लिया जो के दो पॉइंट्स दियो थे उसका फारवर लगा कि हमने यह वना फारवर यूस किया हमने और इसको कैलकुलेट कर लिया राइट आप वो कहता है जी यह कोईशन है आपने इसमें से स्रॉब निकाल लो बने ही बनाँ इसकी स्रॉब निकालके लो निकालेदी आपके लिया य tactics-y को आपने subject भानके वो को जूब हो चनके अ बाक्यों को उदर लेदी, minus two x, minus four हो गया, और y के वे लिए निकाली, three पे divide कर दिया, सबको minus two by three, minus four by three, हर एको three पे, इसको भी three पे दिया, इसको भी three पे divide गया, इसको भी three पे divide गया, इसको भी three पे divide गया, अब आप देख सकती है, अगर compare करें तो हमने पड़ा हुए y is equal to mx let's see, m क्या ग्रेडर क्या है यहां पे, compare कर लिए इन दोनों को, जी, m क्या होगा, sir, m minus two होगा, minus two by three, check कर लो न, यह x है, तो यहां पे यह x है, इसको अफियन क्याफियन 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 माइस होगा, सी, minus four by three, why answer is minus, लेकिन slope हमने निकाल निकाल नियों तो यह तरीका होता है, याद रखा है, given line की question में slope निकालने की तरीका यह है, और दो पॉइंट जी हो slope निकालने की तरीका यह है, is it clear? ठीके, दो निकालने का, जब line जी हो, वहां से कैसे निकालती है, और दो पॉइंट जी हो, वहां से slope कैसे निकालती है, यह भी आपको clear करती है, right? अब आके चलते है, बटा, next है आपका, मिड़ पॉइंट मैंने बताया था आपको, सारा मैंने आप ज्वाइस कर दिया पीछे से, अब आप इद्धान से यहां से शुरू कर दो, ठीके उसके पर मैं क्विज बगरा ले दी है, फिर आपकी है, आपके से, अच्छा है, देखो बटा, अब मिड़ पॉइंट, इस ते उस के दो है, इसका मिड़ पॉइंट निकाल खुरू है और है, उसको गाल तू है थिक हो कह थिए यह हम नहीं मिड़ पॉइंट है, हम नहीं मिड़ पिन कॉ मिड़ को हम कहते हैं,还 कह थे, में कह थे, उसको अक्स वन यिक्षे С. अब X-Y निकालने का तरीका क्या है? X निकालना हो M का तो वो X1 प्लस X2 बाइ 2 कर देती है. Y निकालना हो तो क्या जिए Y1 प्लस Y2 बाइ 2 कर देती है. देखो, बहुत इजी वे जैसे मैं करता हूँ, मेरे पास दो पॉइंट्स हैं. एक पॉइंट है 1 और 3 और दूसरा पॉइंट है 5 और 7 हमने इसका मिट्व पॉइंट निकालना हैं, मिट्व पॉइंट निकालना हैं, म, M, X, Y निकालना हैं, ठीके, तो हम क्या करती हैं जी, जब इसके X निकालना हो, तो क्या करें कि X is equal to, दोनों X's को जमा करके 2 पे डिवाइट कर देना है, देखो, पहला X1 के है 1, दूसरा के है 5, बाइ 2, तो ये solve करेंगे 6 तो 3 आजेगा, इसी दोनों Y's क्या हैं, एक 3 है और एक 7 है, तो 3 प्लस 7 बाइ 2, तो ये 8 बाइ 2 आजेगा, M के पॉइंट क्या निकाला हैं, जी क्या होंगे, 3 and 4, 3 and 4, ठीक है, प्रॉब्लम, लो प्रॉब्लम से, लो बेटा मैंने आपको बीडियो पॉइंट भी बता दिया के बीडियो पॉइंट किस्ता निकालने किसी लाइन का, ठीक है पॉइंट नहीं हूं, फिर मैंने लाइन की कुशिन बता दी, वो पीछे ज रहा हूं, मैंने फिर फ्रॉब निकालें, दो पॉइंटर से, जो आपको फ्रॉब निकालती है, गिवन लाइन दियो वहाँ से स्वाइक के वे लिए निकालेंगे, जो एक्स का कोशिएंट होगा, वो ग्रेडिट होगा, ठीक है, फिर मैंने बताया है कि कुश्चिन की फार करेंगे, और य 12-1-m x 5, इसे आप पॉंट सरो फॉंट कर दें या one पॉंट फॉंट कर दें, ये two फॉंट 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 फॉंट, ये पांच कुशिट निनने जो यूज उस करेंगी हम, और इंशालह जब भी आएगा, मैं प में उस होता है व्य इस एम एक्स प्रस ही ये सर ये ऐसे होगा कुस्टन कि वो कहता है जी आपको मैं आगे चलके को कहता हूँ वो कहता है कुस्टन इस ता होगा Find the equation of straight line Straight line having gradient two and y-intercept is five. अच्छा वाई इंटिसर सी को कहती है. ठीक है? और गिर एम को कहती है. ठीक है? तो इसका यहां जब सुशन स्टार्ट करेंगे तो M हमें given है कितना two? और C हमें given है five. तो by using a question use करेंगे y is equal to mx plus c. तो y is equal to m ki value रखते कितनी है two x plus five logic equation state line आगे. इंटिसर स्टार्म. क्लियर है? यह सिर. यह तमाम जो मैंने रुक है यह लाइन की questions है इस तरह ही लिखी जाएंगे अच्छा और इससे एक और किया जा सकता है कि वह कहता है जी आपके पास slope निकालनी हो तो इस form को यूज किया करेंगे. हमें दे दी हुए जी two x plus five y plus seven is equal to zero. यह दी हुए है. कहता है यहां से आप निकालने, slope निकालने. तो फिर भी आप यही question form यूज करेंगे. यह क्या थी y is equal to mx plus c. यह ना यह लाइन. तो इस y को एक सैट पर ले आएंगे. क्या बनेगा y को जब एक सैट पर ले आएंगे? five y is equal to बाकि सुरु सैट पर जाएंगा minus two x minus seven y single करना सब को किस से डिवाइड करूँ? किस से डिवाइड करें? five y is equal to minus two by five x और minus seven by five. अब आप देख सकती है कि x को कोफिशन यहाँ पर gradient है. यहाँ पर x को कोफिशन क्या है? यहाँ पर क्या है? सर यहाँ पर यह. सर minus two over five? शाबश शाबश यहाँ गया. अगर आप लिखना देना कि ग्रेडियन यहाँ पर क्या है जी ग्रेडियन और खता होने लगए टाइम तो आपके कम्प्लीट कर दिए फिर आप कल से पेपर स्टार्ट करेंगे ठीक है? टाइम खता होने लगए. ठीक है? अच्छा, आप भी फून पर मिनसे परदा काल करना. महसुर फाइब बिर्कुल ठीक है आप बिर्कुल सही है. तो अगर पेपर हम कल जो आप ले लेंगे फिर उसके बाद इस्टार्ट के आईडिया मैंने सलाह दे लिए आपको. अब यह यूज होगा साथ. चूरी आप इन सब्सक्राइब बात कर लेना भी है. ओके फिर हैं, खुदा आफिस. इस एक क्वेशन है. जी जी. सर यह आपने जो ग्रेडियंट लिखे है, ग्रेडियंट इकस्टू आपने माइस एक्स फाइव लिखे है? माइस तू और फाइव. माइस तू और फाइव. तो यह है, तो यह है, एकस कोफे है. ठीक है, ठीक है? ओके बेटा, मैं फून पे आज़े तो आज़े है. खुदा आफिस. जी जी, बोर दें, बोलें, बोले यह चीज है कि अभी ना वो फोन पर आनी सकता वो बाबा की मीटिंग शुरू होने वरी है थो भी दिर में आच्छे चले बात में मुझे बात कर लीजिए ठीके अगे लाफिस्ट अलाफिस्सर